हेलो, आज हम बात करेंगे सीरम अमाइलेज की। अमाइलेज क्या होता है, यह टेस्ट कैसे किया जाता है, किन कंडीशंस में सीरम अमाइलेज बढ़ जाता है और कम हो जाता है, इस सब के बारे में थोड़ी जानकारी मैं आपको दूंगी। अमाइलेज क्या होता है? अमाइलेज एक एंजाइम है जो कि हमारे पैंक्रियाज से रिलीज होता है। यह एंजाइम कार्बोहाइड्रेट्स को हजम करने में मदद करता है। सीरम अमाइलेज टेस्ट क्या है? सीरम अमाइलेज टेस्ट की सहायता से हम अमाइलेज की मात्रा खून में कितनी है यह जान सकते हैं। क्या इस टेस्ट से पहले किसी खास प्रिपरेशन की ज़रूरत है? इस टेस्ट से पहले किसी खास प्रिपरेशन की ज़रूरत नहीं है। सैंपल मरीज़ की सुविधा के मुताबिक दिया जा सकता है, लेकिन आमतौर पर सुबह का सैंपल लिया जाता है। इस टेस्ट के लिए सैंपल कैसे दिया जाता है? इस टेस्ट के लिए खून के सैंपल की ज़रूरत होती है जो कि पेशेंट के बाजू से लिया जाता है। नॉर्मल सीरम अमाइलेज के क्या वैल्यूज़ हैं? नॉर्मल सीरम अमाइलेज के वैल्यूज़ 23 से लेके पचासी यूनिट्स पर लीटर तक हो सकते हैं, लेकिन ये वैल्यूज़ अलग-अलग लेबोरेटरीज के मुताबिक थोड़े ऊपर नीचे हो सकते हैं। सीरम अमाइलेज बढ़ने के क्या कारण हो सकते हैं? सीरम अमाइलेज पैंक्रियाज की बीमारियों में बढ़ जाता है, जैसे acute pancreatitis, chronic pancreatitis, pseudocyst of pancreas. In conditions में सीरम अमाइलेज बढ़ जाता है। सीरम अमाइलेज शादीशुदा महिलाओं में भी बढ़ सकता है यदि एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो। तो यदि कोई शादीशुदा फीमेल बहुत ज़्यादा पेट दर्द से अस्पताल में आए तो भी डॉक्टर इस टेस्ट के लिए कह सकते हैं। इसके अलावा परफोरेटेड गैस्ट्रिक अल्सर या पेरिटोनाइटिस में भी सीरम अमाइलेज बढ़ सकता है। क्या दवाइयाँ खाने से सीरम अमाइलेज बढ़ सकता है? हाँ, ऐसी बहुत सी दवाइयाँ हैं जिनके खाने से सीरम अमाइलेज बढ़ जाता है। बहुत सी आम दवाइयाँ जैसे एस्पिरिन, स्टीरॉयड्स, गर्भ निरोधक गोलियाँ, इन सब को खाने से सीरम अमाइलेज बढ़ जाता है। इसके अलावा नशे वाली दवाइयाँ जैसे ओपिएट्स, मॉर्फिन, कोडीन, इनके सेवन से भी सीरम अमाइलेज बढ़ जाता है। सीरम अमाइलेज कम होने के क्या कारण हो सकते हैं? आमतौर पे सीरम अमाइलेज की मात्रा बहुत कम नहीं होती, लेकिन यदि बहुत ही कम वैल्यूज़ आ रहे हैं तो हो सकता है पेशेंट को पैंक्रियाज का कोई कैंसर हो या फिर किडनी का कोई रोग होने की शंका हो सकती है।